So hey guys, welcome back to the channel. So finally most awaited Flipkart Axis credit card अब आपको Fixed Deposit पे मिलना स्टार्ट हो गया है। इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है, किस तरीके से Fixed Deposit करना है, और वीडियो को लास्ट तक जरूर जरूर देखना क्योंकि इस बार Fixed Deposit कुछ अलग तरीके से करने पे ही आपको ये क्रेडिट कार्ड मिलेगा। तो पूरे डिटेल में कवर करेंगे। सो प्लीज वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा क्योंकि आप एक लाइक से काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। और लेटेस्ट अपडेट ऑफर के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let get straight to the video. चलो मैं डिटेल में कवर करता हूं। अगर आपके पास एक्सिस बैंक का अकाउंट है, चाहे वो ऑनलाइन ओपन किया हुआ हो या ऑफलाइन ओपन किया हुआ हो, और आपने उसमें अब तक कोई Fixed Deposit नहीं किया है, तो आपके लिए रास्ता क्लियर है। आपको कुछ खास नहीं करना, ब्रांच विजिट करिए और उनको क्लियरली बोलिएगा अच्छी तरीके से कि आपको Fixed Deposit पे flipkart Axis credit card चाहिए, तो आप हमारा एक Fixed Deposit यहाँ पे ओपन कर दीजिए। तो वो लोग दोनों के प्रोसेस को एक साथ ओपन करेंगे, यानी कि क्रेडिट कार्ड का भी आपका एप्लीकेशन जाएगा साथ में और Fixed Deposit का भी एप्लीकेशन साथ में जाएगा। तो ये आपका प्रोसेस है और इसी प्रोसेस को ही आपको फॉलो यहाँ पे करना है। दूसरा, अगर आपके पास एक्सिस बैंक का अकाउंट नहीं है तो आपको जो है अकाउंट तो ओपन करवाना ही पड़ेगा, कंपलसरी है। Fixed Deposit के लिए अकाउंट ओपन करवाना कंपलसरी है। तो इसके लिए देखो, कहीं ऑनलाइन के लिए मत चले जाना, ऑनलाइन जो अकाउंट ओपन होता है एक्सिस बैंक का वो मत करना। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप ब्रांच जाकर के ओपन करवाते हो तो आपको थोड़ा सा कन्वीनियंस अच्छा देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर आप ब्रांच पे ओपन करवाओगे तो जो भी बंदा अकाउंट आपका ओपन करेगा तो उसको एक पॉइंट मिलता है। जैसे वो लोग अकाउंट ओपन करते हैं ना, तो जो भी ओपन करता है उनको पॉइंट मिलता है, उनको क्रेडिट मिलता है। तो इससे क्या है कि उनको क्रेडिट मिलेगा तो वो आपको नजर में पहचान लेंगे कि आप चलो ठीक है कस्टमर हो, तो उससे जो काम जो है आसान हो जाता है। फिर आप उसको आराम से बोलिएगा कि हमें axis bank credit card चाहिए, जो प्रोसेस मैंने आपको बताया उस तरीके से आप उनको बोलिएगा, अच्छी तरीके से बोलिएगा कि हमको क्रेडिट कार्ड ही चाहिए, जो कि flipkart वाला ही चाहिए। एकदम ध्यान से आप क्लियरली बोलिएगा उनको, नहीं तो ये लोग दूसरे कार्ड भी आपको दे सकते हैं, माइजोन भी दे सकते हैं, तो इसलिए उनको क्लियरली बोलिएगा। तो इस तरीके से एक प्रोसेस है Flipkart Axis bank credit card को Fixed Deposit में लेने के लिए। अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा किस तरीके से Fixed Deposit नहीं करना है। देखो, आप लोग हो सकता है अभी थोड़ा दिमाग लगाओगे कि आप लोग एक्सिस के मोबाइल एप्लीकेशन या नेट बैंकिंग में जाके Fixed Deposit ओपन करोगे और कस्टमर केयर को कॉल करके बोलेगे कि भाई हमने Fixed Deposit ओपन किया, उस पर हमें जो है flipkart credit card दे दीजिए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये प्रोसेस को गलती से भी फॉलो नहीं करना। आपका एफडी भी क्रिएट हो जाएगा ऑनलाइन, लेकिन आपको क्रेडिट कार्ड यहाँ पे नहीं मिल पाएगा। एक ही प्रोसेस है, एकदम आपको थोड़ा सा यहाँ पे मेहनत करना पड़ेगा, ब्रांच जाना ही पड़ेगा और उनको इस तरीके से बोल के ही क्रेडिट कार्ड को अप्लाई यहाँ पे करना है। ऑनलाइन एफडी करके नहीं करना, नहीं तो आपको बाद में बहुत चक्कर काटना पड़ेगा और आपको जो है क्रेडिट कार्ड भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो ये मैंने आपको प्रोसेस बताया, I think so आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा।
अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स बताता हूं जो कि एकदम आप ध्यान में रखना अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को ले रहे हो तो। चलो मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि मिनिमम आपको जो Fixed Deposit करवाना पड़ेगा वो ट्वेंटी के का करवाना होगा, यानी कि बीस हजार का करवाओगे तभी आपको क्रेडिट कार्ड देखने को मिलेगा। वैसे देखो मार्केट में बहुत सारे हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक तो आपको दस हजार में ही Fixed Deposit क्रेडिट कार्ड देता है, यानी कि दस हजार का एफडी करवाइए और हैंड टू हैंड आपको ऑनलाइन यहाँ पे क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। तो इसका तो मैंने आपको लाइव वीडियो बना के दिया है, तो अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट है तो आप हमारा उस वीडियो को जाके चेकआउट करिए, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक एप्लीकेशन में एक ऑप्शन देती है जहां पे आप ऑनलाइन घर बैठे Fixed Deposit पे क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो। मैंने लाइव वीडियो बना दिया तो उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट यहाँ पे कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मिनिमम ट्वेंटी के का आपको एफडी करवाना ही पड़ेगा। दूसरा पॉइंट यह है कि आप जितने भी अमाउंट का एफडी करवाएंगे उसका आपको लिमिट जो है 80% ही देखने को मिलेगा, ये चीज आपको ध्यान देना है। और बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि Fixed Deposit क्रेडिट कार्ड का लिमिट कैसे बढ़ेगा। देखो भाई, लिमिट नहीं बढ़ता है, जब तक आप अपने एफडी को नहीं बढ़ाओगे तब तक आपका कोई भी बैंक की तरफ से लिमिट नहीं बढ़ने वाला है। तो अगर आपको लिमिट बढ़ाना होगा तो एप्लीकेशन जाके बैंक में देना पड़ेगा कि हम लोग जो है Fixed Deposit का क्रेडिट कार्ड लिमिट बढ़ाना है, तो आपको पहले Fixed Deposit का अमाउंट बढ़ाना पड़ेगा, फिर एक एप्लीकेशन भी देना होगा कि आपको क्रेडिट कार्ड का भी लिमिट चाहिए ज्यादा, तो उस तरीके से आपका लिमिट बढ़ता है। तो बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि भाई लिमिट बढ़ता है कि नहीं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, Fixed Deposit करवाना ही पड़ता है। अगला पॉइंट आपको यह भी बताना चाहेंगे कि जितने भी ड्यूरेशन का आपने Fixed Deposit करवाया है उतने ही ड्यूरेशन तक आपका यह कार्ड चलेगा, ठीक है। अगर आपने एक साल का करवाया है तो एक साल तक ही कार्ड चलेगा, उसके बाद फिर यह कार्ड आपका बंद हो जाएगा। देखो मोस्ट ऑफ द टाइम में देखा गया कि अगर आपने माइजोन क्रेडिट कार्ड लिया है तो वो लोग उसे बंद नहीं करते, वो चलते रहता है। लेकिन जहां तक मेरा यहाँ पे लग रहा है यहाँ पे अनुमान की फ्लिपकार्ट एक्सिस क्रेडिट कार्ड बहुत ही फायदे वाला क्रेडिट कार्ड है, ये लोग इतने आसानी से नहीं छोड़ेंगे। अगर आपका एफडी खत्म हो जाएगा जिस दिन, उसी दिन आपका यहाँ पे कार्ड को भी बंद कर दिया जाएगा। अगला ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसे ध्यान समझना, अगर आपने पहले से एक्सिस बैंक में कोई एफडी किया हुआ है और उस एफडी पे आपने ऑलरेडी कोई माइजोन क्रेडिट कार्ड या कोई सा भी क्रेडिट कार्ड एक्सिस बैंक का आपने लिया हुआ है, तो उस एफडी पे आपको ये वाला फिर क्रेडिट कार्ड आपको देखने को नहीं मिलेगा। आपको फिर या तो उस एफडी को क्लोज करवाना पड़ेगा और छह महीना का इंतजार करना होगा, उसके बाद फिर से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, तभी जाकर के ये आपको एक्सिस बैंक flipkart वाला क्रेडिट कार्ड मिलेगा। तो ऑलरेडी एफडी चल रहा है तो उसमें नहीं होगा, आपको वेट करके छह महीना आपको बंद करने के बाद ही ये वाला प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए एकदम न्यू एफडी होना जरूरी है, क्योंकि ऑफर जहां तक मेरे को पता लगा, मैंने सारा ब्रांच से कंफर्म किया हुआ तभी आपको सारा डिटेल बता रहा हूं। ऑफर अभी यही आया हुआ है कि आपका नया एफडी होगा तभी आपको ये कॉम्प्लीमेंट्री में आपको ये क्रेडिट कार्ड यहाँ पे दिया जा रहा है, पुराना एफडी वाले लोग को यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है, ये चीज मैंने कंफर्म कर दिया। अगला है कि आपका जो ईयर है वो 18 प्लस से ऊपर आप होने चाहिए और एफडी जो आप करवाओगे वो मिनिमम एक साल का आपको करवाना ही पड़ेगा, एक साल से नीचे का यहाँ पे एफडी में आपको नहीं मिलेगा। आईसीआईसीआई बैंक तो छह महीने में भी देती है, उसका मैंने आपको लाइव प्रोसेस बनाया, उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लेना। अच्छा, एक चीज क्लियर कर देना चाहेंगे, जो Flipkart Axis Bank credit card के ऑफर्स एंड बेनिफिट है वही सेम ऑफर Fixed Deposit वाले पे भी मिलेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि फिक्स्ड Fixed Deposit पे आपने लिया है तो आपको कोई ऑफर से कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। फाइव परसेंट का जो अनलिमिटेड कैशबैक आपको फ्लिपकार्ट एक्सिस क्रेडिट कार्ड आपको देती है वही पूरा मिलेगा। मतलब जितना भी ऑफर है सारा आपको सेम टू सेम मिलेगा। तो ये डाउट में नहीं रहना कि आपने Fixed Deposit पे लिया है तो आपको थोड़ा ऑफर से कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। तो I think so मैंने सारा यहाँ पे डिटेल में कवर कर दिया है कि कैसे आपको ये क्रेडिट कार्ड को लेना है। अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो डेफिनेटली आपको इस क्रेडिट कार्ड के साथ जाना चाहिए। अगर आपको प्री अप्रूव्ड पे नहीं मिल रहा है, आईटीआर सैलरी स्लिप पे नहीं मिल रहा है कार्ड, तो आप डेफिनेटली Fixed Deposit के साथ जा सकते हो, क्योंकि कार्ड का बेनिफिट ही काफी ज्यादा बेस्ट है। पांच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपको ये flipkart में उतना आप शॉपिंग नहीं करते हो और आप अगर चाह रहे हो कि आपको बस एक क्रेडिट कार्ड चाहिए सिबिल स्कोर बनाने के लिए या आपका जो है सिबिल स्कोर को अच्छा करने के लिए, तो डेफिनेटली आईसीआईसीआई बैंक अगर आपके पास अकाउंट है तो उसके साथ ही जाना, क्योंकि उसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। मतलब घर बैठे आपका सारा काम हो जाएगा। मैंने तो लाइव वीडियो बना के भी दिया है, उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिएगा। मतलब ऐप में ही वहां पे एक ऑप्शन दिया हुआ है एफडी क्रेडिट कार्ड का, वहीं से आप क्रिएट करिए। तीन से चार दिन के बाद आपका ऐप में ही क्रेडिट कार्ड शो हो जाएगा और पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके घर में क्रेडिट कार्ड डिलीवर्ड हो जाएगा। तो मतलब कन्वीनियंस आईसीआईसीआई बैंक में ज्यादा है Fixed Deposit में लेने के लिए। वही अगर एक्सिस बैंक की बात करें तो आपको डेफिनेटली ब्रांच जाना ही पड़ेगा, आपको वहीं से एफडी क्रिएट करना होगा, सारा प्रोसेस आपको ब्रांच में ही जाके करना होगा। तो ये थोड़ा सा कुछ लोगों के लिए हेक्टिक भी हो सकता है। तो डेफिनेटली अगर आपको आईसीआईसीआई बैंक के साथ जाना है तो आप घर बैठे कर सकते हो, वीडियो मैंने आपको बना के दे दिया है। तो यही थी आज की वीडियो। डेफिनेटली आप इस क्रेडिट कार्ड को लीजिए, मेरे तरफ से हाईली रिकमेंड है, कोई भी लॉस आपको डेफिनेटली नहीं होगा। अच्छा एक चीज बताना चाहेंगे, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये जो आपने एफडी किया है उसे क्लोज कैसे करना है, अगर आपको अर्जेंट पैसे की जरूरत पड़ी है तो क्या आप उसे क्लोज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। तो देखो क्लोज करने का तरीका थोड़ा सा लंबा है, मतलब प्रोसेस में टाइम लगेगा। सबसे पहले आपको ब्रांच विजिट करके अपने क्रेडिट कार्ड को बंद करवाना होगा। आपका कार्ड बंद होगा उसके बाद ही आपका एफडी क्लोज होगा और आपके पैसे को बैंक में यहाँ पे क्रेडिट किया जाएगा। तो सबसे पहले ब्रांच में जाइए, क्रेडिट कार्ड क्लोजर एप्लीकेशन दीजिए, दो से तीन दिन ये लोग टाइम लेंगे। जैसे क्रेडिट कार्ड का क्लोज का मैसेज आता है फिर से ब्रांच जाइए और फिर से एक बार एफडी क्लोज का उनको एप्लीकेशन दीजिए। फिर एफडी जिस दिन क्लोज होगा उसके बाद आपका पैसा बैंक में क्रेडिट होगा। तो ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होता है और सभी बैंक का यही प्रोसेस है, ऐसा बिल्कुल नहीं घर बैठे हो जाता है। तो आईसीआईसीआई बैंक का भी यही प्रोसेस है, सबका यही प्रोसेस है। तो इसी तरीके से आप अपने एफडी को भी क्लोज कर पाओगे। और जैसे अगर आपने एक साल के लिए किया तो जैसे एक साल होगा कंप्लीट होगा, ऑटोमेटिक वो एफडी का इंटरेस्ट के साथ, मतलब इंटरेस्ट भी मिलता है इसमें, कितना बेस्ट है। पांच परसेंट का जो आपने एफडी किया उसमें इंटरेस्ट भी मिलेगा और जैसे एक साल खत्म हो जाएगा आपका इंटरेस्ट के साथ पैसा बैंक में आ जाएगा, आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा और आपका कार्ड जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो यही था प्रोसेस। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं और फ्रेंड रिलेटिव में शेयर कर सकते हैं। अगर उनको क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा है फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक वाला तो उनको ये शेयर कर दीजिए कि बीस हजार का ही Fixed Deposit पे ये क्रेडिट कार्ड आपको मिल सकता है। तो वीडियो को शेयर करना ना भूले। सो यही था आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।